रूफ पे आपको सिंपल सा एक एंटीना प्रोवाइड करा गया है एंड वहीं आप देख सकते हैं जो इसकी रियर विंडशील्ड है उस पर आपको डिफॉगर और स्टॉप लैम्प भी प्रोवाइड करा गया है। तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट प्रोवाइड करे गए हैं सेकंड में, जो कि बहुत ही अच्छी कंफर्ट प्रोवाइड करते हैं लॉन्ग जर्नीज में। वेंटिलेशन के लिए इसमें आपको दो हाउसिंग दी गई है इसके बूट के वेंटिलेशन के लिए, जो कि एक बहुत ही अच्छा फीचर है जो केवल एक Volkswagen नहीं दे सकता है अपने सेडान में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mr Autohub के एक और फ्रेश वीडियो में। आज हम आए Volkswagen के Showroom लखनऊ में। आज हम आपको एकदम बेहतरीन कार दिखाएंगे बेस मॉडल में। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों ये आप देख रहे हैं Virtus का बेस वेरिएंट, क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं ये इसका बेस वेरिएंट है? बिल्कुल नहीं। तो चलिए इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बेस वेरिएंट में आपको क्या features प्रोवाइड करे गए हैं एंड क्या इसकी रिलायबिलिटी है, क्या क्वालिटी है, क्या बिल्ड क्वालिटी है एंड जिसके फ्रेश लुक्स हैं वो उसने तो मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर कर दिया है। पहले मुझे Verna बहुत अच्छी लगती थी, मगर इसको देखने के बाद मैं इसका दीवाना हो गया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को हम लोग एंड आपको बताते हैं इसमें क्या क्या features क्या मिल बेस मॉडल से ही आपको मिलना शुरू हो जाते हैं। तो पहली चीज़ है इसके हेडलाइट्स। इसमें आपको फुल्ली एलईडी हेडलाइट्स प्रोवाइड करी गई हैं, डीआरएल्स इसमें नहीं आते और ना ही फॉग लैम्प्स इसमें प्रोवाइड करे गए हैं। बाकी जो क्रोम का ट्रीटमेंट आप देख सकते हैं लाइनिंग का, वो पूरा एलईडी के अंदर तक जाता है, हेडलाइट के अंदर तक, जो कि बेस्ट इन सेगमेंट लगता है मुझे एंड फर्स्ट इन सेगमेंट भी है। वही बात करें इसके कुछ टायर सेक्शन की, तो इसमें आपको मिल जाता है दो सौ पाँच बाय पचपन आर सोलह का स्टील रिम टायर। इसमें आपको स्टील कवर्स भी प्रोवाइड करे जाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा लुक प्रोवाइड करते हैं कार को, इसके लुक को बहुत ज़्यादा इन्हेंस करते हैं। ओआरवीएम की बात करें तो इसमें आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओआरवीएम प्रोवाइड करे गए हैं, उसी में टर्न इंडिकेटर्स भी हैं। ग्रैब हैंडल आपको बॉडी कलर्स मिलते हैं। क्रोम की फिनिशिंग इसमें आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलती है। बी पिलर पे आपको Volkswagen की बैजिंग एंड ब्लैक कलर में इसका बी पिलर प्रोवाइड करा गया है। साइड से लुक आप देख सकते हैं कार की कितनी बढ़िया और कितनी बड़ी लगती है। एक सौ अस्सी एम एम का इसमें ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है, जो कि बहुत अच्छी राइड क्वालिटी प्रोवाइड करती है। बैक प्रोफाइल अगर आप इसका देखते हैं तो बैक से कार देखने में बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही अट्रैक्टिव लगती है ये। इसके जो टेल लाइट्स हैं वो तो बहुत ही कमाल के लगते हैं मेरे को। इसमें आपको एक फ्लिप की प्रोवाइड करी गई है, लॉक अनलॉक और बूट ओपनिंग का ऑप्शन दिया गया है। जैसे आप इसका बूट का बटन प्रेस करेंगे, टेल गेट आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया से ओपन हो जाता है। ये फीचर मुझे बहुत अच्छा लगा है Virtus में, जो कि बेस मॉडल से आ रहा है। तो कितना कुछ Volkswagen प्रोवाइड करती है यार बेस मॉडल में। इसमें आपको मिलता है 521 लीटर का बूट स्पेस, बूट लैम्प इसमें प्रोवाइडेड है। मैं जिसका टेल गेट आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से फिनिशिंग प्रोवाइड करी है। यही सब क्वालिटीज़ तो हैं जो आपको Volkswagen में मिलती हैं जब आप तेरह लाख रुपए खर्च करते हैं। वही बात करते हैं अगर इसके हम लोग स्टेपनी की, तो देख सकते हैं कितनी नीट एंड क्लीन इसकी स्टेपनी प्रोवाइड करी गई है। इसमें आपको आता है एक सौ पंचानबे बाय पैंसठ आर पंद्रह का स्टील रिम टायर, जो कि सही है, एक साइज छोटा है मगर सारी कंपनीज ऐसे ही प्रोवाइड करती हैं। इसके आप बैक प्रोफाइल देख सकते हैं, तो इसकी जो टेल लाइट्स है उसमें आपको ब्लैक ट्रीटमेंट के साथ साथ क्रोम का भी ट्रीटमेंट देखने को मिल जाएगा, जो कि लाइट को बहुत ज़्यादा इन्हांस करती है। वही Virtus की बैजिंग भी आपको बीच में देखने को मिल जाएगी, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है। एंड साइड में आपको देख सकते हैं यहाँ पे आपको तीन reverse parking sensor and reflector भी बम्पर में प्रोवाइड करे गए हैं। टीएसआई की बैजिंग भी आप देख सकते हैं। इसमें आपको एक लीटर का पेट्रोल इंजन प्रोवाइड करा गया है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसमें मिलती है 45 लीटर्स की एंड कंपनी क्लेम करती है 19.4 के की माइलेज इसके एक लीटर की टर्बोचार्ज इंजन पे। तो चलिए हम लोग बात करते हैं अब इसके कुछ इंटीरियर्स की, क्या उसमें features मिलते हैं एंड क्या लुक्स प्रोवाइड करेंगे हैं इंटीरियर में। तो यहाँ से आप कार को अनलॉक करते हैं एंड चलिए चलते हैं इसके इंटीरियर में। तो ये कुछ अब आप इसका मैसिव सा डोर देख सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। ब्लैक एंड बेस की कॉम्बिनेशन के साथ आता है। डोर अनलॉक अनलॉक का बटन आपको वहाँ पर दे रखा है। अब सोच लीजिए आप जो बेस वेरिएंट है इसमें भी आपको लेदर फिनिश देखने को मिल जाता है, साथ में सॉफ्टवेयर भी प्रोवाइड करा गया है। ये हो गया आपको कुछ विंडो के कंट्रोल्स एंड ओआरवीएम के कंट्रोल्स। नीचे आपका प्लेस है इसमें स्पीकर, चार स्पीकर एंड चार ट्विटर्स इसमें प्रोवाइड करे गए हैं। बताइए बेस वेरिएंट से आपको इतना सब कुछ मिल रहा है। हाइट एडजस्टमेंट का भी ऑप्शन आपको इसमें दिया गया है बेस वेरिएंट में। और क्या चाहिए भाई Volkswagen से, इतना सब कुछ आपको दे रहा है तेरह लाख में। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं कुछ इसके इंटीरियर का, आप देख सकते हैं लुक। एंड चलिए अब हम लोग बात करते हैं कुछ इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया एनालॉग में एंड डिजिटल में इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर प्रोवाइड करा गया है। छोटी सी इसका आपको इसमें एमआईडी स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। एंड इस साइड है आपका RPM meter and right side में आपको इसका है स्पीडोमीटर। बहुत ही अच्छा कंसोल इसका हमें लगा देखने में। लेफ्ट साइड इसमें हेडलाइट्स के कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाएंगे एंड वही राइट साइड में वाइपर्स के कंट्रोल्स देखने को मिलते हैं। Volkswagen का कुछ अपना ही अलग फंडा रहता है। एंड यहाँ पे आपको दे रखा है हेडलाइट एडजस्ट करने के लिए लेवल एडजस्टर। यहाँ से आप हेडलाइट ऑन कर सकते हैं एंड इसके लेफ्ट साइड में है एडजस्टर। स्टीयरिंग का रिस्पॉन्स आप देख सकते हैं, सिल्वर फिनिश आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में music control and right side में आपको मिल जाते हैं इसमें एमआईडी के कंट्रोल्स। इसमें आपको डुअल एयर बैग्स आते हैं। वहीं जो इसके स्टीयरिंग्स है वो इसका टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक बोथ है। बताइए भाई साहब, Volkswagen ने आपको बेस मॉडल से ये फीचर इसमें दे दिया है। प्लस आप इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम दे सकते हैं जो कि छोटा है मगर इसमें सारे features आते हैं। Android Auto, Apple CarPlay connect सब कुछ इसमें प्रोवाइडेड है। प्लस आप इसकी सेटिंग्स भी आप यहाँ से देख सकते हैं, सर्विस इंटरवल्स भी देख सकते हैं, फ़ोन कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब सारे features इसमें आते हैं जो एक नॉर्मल से सेडान कार में नहीं आते हैं। बाकी पूरा इसका हार्ड प्लास्टिक यूज़ करा गया है इसके डैशबोर्ड पे। वहीं आप इसमें थोड़ी सी आपको फिनिशिंग भी देखने को मिल जाएगी। पिलर पे इसके प्लेस हैं इसके दो ट्विटर्स आगे में एंड पीछे साइड में आपको डोर्स में मिल जाते हैं, वो हम आपको बाद में दिखाएंगे। ग्लव बॉक्स इसमें देख सकते हैं, डिसेंट साइज का ग्लव बॉक्स है, कूल्ड नहीं आता है। आप जैसे बेस वेरिएंट है इतना सब कुछ देंगे भी नहीं। मैनुअल एसी आपको इसमें प्रोवाइड करा गया है, जो इसके एसी वेंट्स है वो पूरे रेक्टेंगल शेप में है। वहीं नीचे आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी सी स्टोरेज स्पेस आपको देखने को मिल जाएगी। एंड जो इसके कुछ कंट्रोल्स हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको idle start stop, traction controls के बटन भी आपको प्रोवाइड करे गए हैं। गियर नॉब पे आपको इसमें ग्लॉसी ब्लैक फिनिश देखने को मिल जाएगा जो कि बहुत ही प्रीमियम लगता है एक बेस वेरिएंट में। वहीं बारह वोल्ट का पावर सॉकेट भी यहाँ पे प्रोवाइड करा गया है एंड दो कप होल्डर और पीछे कुछ छोटे सा स्पेस दे रखा है। हैंडरेस्ट इस वेरिएंट में नहीं आता है, इसके अपर वेरिएंट्स में आता है। सीट का कंफर्ट मैं बताऊंगा बहुत अच्छा है। लॉन्ग जर्नीज में आपको बहुत अच्छा कंफर्ट प्रोवाइड करेगा, आपको बिल्कुल भी थकान फील नहीं होगी। वहीं आप देख सकते हैं इसमें जो आपको आगे हेड वो कैबिन लैम्प्स हैं वो भी एलईडी में प्रोवाइड करी गई हैं जो कि फुल लग्जरी फील आपको देती हैं। हेलोजन बल्ब्स तो अब तो आने धीरे धीरे बंद भी हो रहे हैं। सन ग्लास होल्डर नहीं मिलता है। सनवाइजर में आपको वैनिटी मिरर प्रोवाइड करा गया है। तो चलिए ये रहा कुछ इसका फ्रंट लुक। अब बात करते हैं इसके कुछ बोनेट के ओपनिंग की। तो यहाँ से आप बोनेट इसका ओपन कर सकते हैं। तो बेस वेरिएंट में आपको मिलता है वन लीटर का टर्बो चार्ज इंजन जो कि प्रोड्यूस करता है 114 bhp की पावर एंड 178 Nm का टॉर्क। ऊपर आप देख सकते हैं इसमें इंसुलेशन देखने को मिल जाएगा जो कि इंजन की नॉइज़ को बहुत कम कर देता है एंड कैबिन तक कोई भी नॉइज़ नहीं पहुंचती। कार बहुत ही साइलेंटली एंड एफिशिएंटली चलती है, वर्क करती है, कोई भी वाइब्रेशन फील नहीं होते कार के अंदर। इसका जो कंपटीशन है वो है Toyota Yaris, Hyundai Verna, Maruti Ciaz and Skoda की न्यूली लॉन्च हुई slavia. तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं इसके कुछ सेकंड रो की, क्या इसमें कंफर्ट आपको प्रोवाइडेड है एंड क्या features इसमें सेकंड रो में मिलते हैं। तो सबसे पहले आप इसका डोर देख सकते हैं जो कि बहुत ही मैसिव लगता है देखने में। वहीं आप देख सकते हैं इसमें मिलता है आपको यहाँ पे ट्विटर एंड नीचे प्लेस इसमें स्पीकर एंड जो इसका डोर है इसमें भी आपको लेदर फिनिश देखने को मिल जाता है। तो ये रहे हमारे मित्र जो कार में बैठ के आपको दिखाएंगे क्या इसमें कंफर्ट मिलता है। तो देख सकते हैं आगे वाली सीट हमारे अकॉर्डिंग एडजस्ट है। आप इसमें देख सकते हैं कितना बढ़िया इनको head room, leg room and thigh support मिल रहा है, जो कि बहुत ही अच्छा है लॉन्ग जर्नीज के लिए। एंड आप देख सकते हैं जो फ्रंट सीट है वो मेरे अकॉर्डिंग एडजस्ट है, जो कि मैं सिक्स फीट का बंदा हूँ तो मेरे अकॉर्डिंग सीट एडजस्ट है। वहीं पीछे आप देख सकते हैं जो वो बंदा बैठा है बहुत ही कंफर्टेबली, बहुत ही आराम से बैठा है, उसको कुछ भी ऐसा फील नहीं हो रहा है कि कार में स्पेस नहीं है। तो ये था रिव्यू हमारा Volkswagen की Virtus के बेस वेरिएंट को लेकर। आपको कैसा लगा आप कमेंट करके हमें बताइएगा। प्लस आप ये गाड़ी परचेस करना चाहते हैं तो Showroom पे प्लीज़ विजिट करें। Thank you.